हेलो बच्चों, let's see the question and question says that identify the plant belonging to the reed swamp stage in hydrarch, है ना। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है hydrarch के बारे में, है ना, और बताना है कि इसके दौरान एक स्टेज आएगा रीड-स्वाम्प स्टेज, तो इसमें कौन सा प्लांट ग्रो करता है। तो चलिए हम लोग समझते हैं इसको, ये कॉन्सेप्ट में देखते हैं। hydrarch का मतलब क्या हो जाता है, तो hydrarch का मतलब होता है सक्सेशन इन वाटर। अगर वाटर के अंदर सक्सेशन होता है तो इसको हम लोग कहते हैं hydrarch। जहाँ पर कि पायनियर कम्युनिटी के रूप में जो यानी फर्स्ट कम्युनिटी जो आती है पायनियर कम्युनिटी, तो जनरली यहाँ पर आता है फाइटोप्लैंक्टन आता है। लेकिन इसके बाद कई कम्युनिटी आती है, जैसे कि रूटेड सबमर्ज्ड हाइड्रोफाइट्स आता है, रूटेड फ्लोटिंग आता है, फ्री फ्लोटिंग आता है, रीड-स्वाम्प स्टेज आता है। इस तरह से कई स्टेज यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है रीड-स्वाम्प स्टेज के बारे में, है ना। तो यहाँ पर रीड-स्वाम्प स्टेज के बारे में यहाँ पर पूछा गया है, है ना, कि इस स्टेज का कौन सा प्लांट है। तो रीड-स्वाम्प स्टेज का मतलब होता है कि जब वाटर जो होता है बहुत कम इसका अमाउंट हो जाता है, यानी कि एक तरह से कह सकते हैं सैलोवर वाटर हो जाता है, यानी कि यहाँ पर कीचड़ वगैरह भी हो जाता है। प्लांट्स जो हो जाते हैं वो एम्फीबियन टाइप्स के होते हैं। प्लांट क्या हो जाते हैं, एम्फीबियन टाइप का प्लांट हो जाता है, या फिर कह सकते हैं कि वैसा प्लांट जिसमें कि इमर्जिंग लीफ होता है, है ना, प्लांट्स विथ एमर्जिंग लीव्स। इस प्रकार के प्लांट्स अगर रहते हैं तो इसको हम लोग रीड-स्वाम्प स्टेज वाले प्लांट कहते हैं। इसका अगर एग्जाम्पल देखेंगे हम तो जैसे कि Sagittaria ये प्लांट है, इसके अलावे टाइफा भी आता है, है ना, फ्रेगमाइटिस भी है। तो ये सब प्लांट इसके अंतर्गत आता है। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन में हम लोग क्या कहता है। Juncus नहीं होगा इसका, Sagittaria यहाँ दिया है तो ये हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, बिल्कुल सही। Salix नहीं है, ये फॉरेस्ट के ठीक पहले वाला स्टेज होता तो ये भी नहीं होगा, ये फ्री फ्लोटिंग स्टेज वाला होता तो ये भी नहीं होगा। तो हमारे पास जो राइट ऑप्शन है वो कौन सा हो जाता है, बी नंबर हो जाएगा, Sagittaria plant. I hope you understand it well and best of luck. Thank you.